Hello students, welcome to RNM Academy channel. Students, आज हम projections of plane का एक नया problem ले रहे हैं और इस problem को पहले समझ ले और बाद में खुद डायमेंशंस के साथ अपनी स्केचबुक में या शीट में ड्रॉ करें। problem इस प्रकार है। A rectangular plane of size 40 mm multiplied by 20 mm has its shorter edge on HP and inclined at an angle of 40 degree to VP. Draw the projections when the top view is a perfect square of size 20 mm. तो ये problem हम तीन स्टेज में ड्रॉ करेंगे, लेकिन, अ, हम यहाँ रोटेशन ऑफ ग्राउंड लाइन वाला जो कॉन्सेप्ट है उस मेथड का इस्तेमाल करके solution फाइंड करने वाले हैं। Rotation of ground line method या ऑक्सिलरी प्लेन मेथड अगर आपने नहीं समझा है तो पुराना वीडियो आप देख लीजिए, जहां मैंने इजी वे में ये मेथड आपको समझाई है। इस मेथड से अगर आप problem का solution करते हैं तो बहुत बड़ा टाइम सेविंग होगा एग्जामिनेशन में भी, और that method will be advantageous to you. तो आइए इस problem का हम solution समझते हैं।
तो स्टूडेंट्स, इस problem में हमें rectangular plane दिया है और rectangular plane की साइज है 40 mm मल्टीप्लाइड बाय 20 mm। तो पहले लिख देते हैं, the type of the plane is rectangular plane, it is rectangular plane और उसकी साइज है 40 mm मल्टीप्लाइड बाय 20 mm। तो अगर मैं रफ rectangular plane दिखाता हूं तो जो श-, जो प्लेन का शेप है, ऐसा हमें एक rectangular plane दिया है जिसमें लेंथ है 40 mm और विड्थ है 20 mm। प्लेन को हम कोई भी नाम दे सकते हैं, like it is A B C D, rectangular plane A B C D दिया है। problem में आगे क्या कहा है, rectangular plane of size 40 mm multiplied by 20 mm has its shorter edge on HP. उसकी जो शॉर्टर साइड है, shorter edge, shorter edge is on HP, और ये इंपॉर्टेंट बात है, शॉर्टर एज ऑन HP। अगर rectangular plane के बारे में सोचे तो देर आर फोर साइड्स, चार साइड्स या चार एजेस भी हम बोल सकते हैं, एंड उसके चार कॉर्नर है, corner A, corner B, corner C and D. यहां हमें कॉर्नर की बात नहीं कही गई है, हमें कहा है एज इज ऑन HP, और एज में भी कौन सी, शॉर्टर एज। तो हम पहले मान लेते हैं कि all four edges are on HP और चार एजेस HP पर है, means complete rectangular plane is on HP।
और अगर rectangular plane एचपी पर है तो एचपी पर मिलने वाला व्यू हमारा टॉप व्यू होगा और टॉप व्यू हमें ट्रू शेप देने वाला है। तो सबसे पहले हम टॉप व्यू ड्रॉ करने वाले हैं, याद रहे सबसे पहले हमारा जो व्यू बनेगा वो टॉप व्यू बनेगा, वो बिलो एक्स वाई आएगा और उसमें हम ऐसे ट्रू शेप ड्रॉ करेंगे कि लेफ्ट साइड हमारी शॉर्टर एज रहनी चाहिए। ये सही शेप है। लेफ्ट साइड जब मैं यहाँ से लिफ्ट करता हूँ तो ये ए बी साइड एचपी के साथ कांटेक्ट बनाए रखेगी। तो ये हमारी एक्स वाई लाइन बनेगी, एक्स वाई लाइन, और उस एक्स वाई लाइन पर सबसे पहला व्यू हमारा ये rectangle plane होगा। और इतनी बात डिसाइड हो जाती है, बाद में हम रेगुलर Drawing स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि बाद में दूसरा व्यू यहाँ मिलेगा, फिर हमारा सबसे पहले इंक्लिनेशन एचपी के साथ आएगा और बाद में इंक्लिनेशन वीपी के साथ आएगा। ये बात हमें याद रखनी है। जब आप प्लेन को एचपी पर रखते हैं तो सेकंड स्टेज में इंक्लिनेशन एचपी के साथ बनेगा और थर्ड स्टेज में इंक्लिनेशन वीपी के साथ बनेगा। उससे रिवर्स, अगर आप कंप्लीट प्लेन वीपी पर रखते हैं तो सबसे पहले इंक्लिनेशन आपको वीपी के साथ देना पड़ेगा और बाद में इंक्लिनेशन एचपी के साथ होगा। अभी यहाँ जो problem दिया है उसमें दो इंक्लिनेशन दिए हैं। एक तो shorter edge is on HP and inclined at an angle of 40 degree to VP. Inclination वाला एंगल दिया है 40 डिग्री टू वीपी, लेकिन वो थर्ड स्टेज की बात हुई, याद रहे। सेकंड स्टेज के लिए इंक्लिनेशन जो देना चाहिए वो नहीं दिया है, उसकी बजाय क्या दिया है, Draw the projections when the top view is a perfect square of size 20 mm. Top view की हिंट यहाँ दी है, हमें यहाँ स्क्वायर मिलता है। तो आइए कंस्ट्रक्शन में समझाता हूँ कैसे Drawing करना है। से इनिशियली मैंने ये एक्स वाई लाइन ड्रॉ कर दी, this is X Y line, reference line, और सबसे पहला व्यू हमारा बनेगा rectangular plane जहाँ लेफ्ट साइड पर शॉर्टर एज आनी है। तो शॉर्टर एज की लेंथ है 20 mm। तो हम क्या कर सकते हैं, लाइट पेंसिल से एक लाइन ड्रॉ कर दो एक्स वाई को perpendicular, जैसे ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी, और उस एक्स वाई पर हमारा rectangular plane बनेगा 20 mm विड्थ है, तो ये विड्थ 20 mm, और ये साइड जो लेंथ बनेगी वो लेंथ 40 mm है। तो वैसे हम एक रेक्टेंगल प्रिपेयर कर सकते हैं, ये रेक्टेंगल हो गया।
और रेक्टेंगल में ये 20 एम एम विड्थ है और ये 40 एम एम लेंथ है और हम नोटेशंस दे रहे हैं ए बी सी और D. A B C D means plan है टॉप व्यू, तो टॉप व्यू वाले पॉइंट मुझे दिखाने चाहिए, तो ए बी सी डी मैंने दिखा दिया। अभी ये पहला व्यू हुआ, इसमें से जब हम वर्टिकल प्रोजेक्टर्स ड्रॉ करेंगे तो एक्स वाई लाइन पर ही हमें एक लाइन मिलेगी, वो हमारा एलिवेशन होगा या फ्रंट व्यू होगा। ए डैश बी की लाइन में बी डैश भी यहाँ आएगा, सी की लाइन में सी डैश और डी की लाइन में D dash. Projection of point, कि प्रोजेक्शन ऑफ पॉइंट का कॉन्सेप्ट क्या था, एक ही प्रोजेक्टर पर हमारा फ्रंट व्यू और टॉप व्यू होगा। Both the projections must be on the same vertical line. तो ए डैश ए एक लाइन पर, बी डैश भी एक लाइन पर, तो वैसे ये हमारा फ्रंट व्यू कंप्लीट हो गया। अभी हमें क्या करना चाहिए, ये लाइन को इंक्लाइन करना चाहिए विदाउट चेंजिंग इट्स लेंथ, और वो इंक्लिनेशन एचपी के साथ बनेगा, लेकिन एचपी के साथ इंक्लिनेशन हमें दिया नहीं है। लेकिन याद रहे इंक्लिनेशन की वजह से यहाँ जो शेप मिलने वाला है वो स्मॉलर शेप हो जाएगा। स्मॉलर शेप यानी कुछ डायमेंशन शॉर्ट हो जाएँगे। कौन से डायमेंशन शॉर्ट होंगे वो हमें याद रखना जरूरी है। जब मैं ये फ्रंट व्यू, ये टॉप व्यू में से हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टर्स ड्रॉ करता हूं, देखिए तो कौन से डायमेंशन शॉर्ट होंगे, वर्टिकल डायमेंशन में कोई बदलाव नहीं है, लेकिन जो हॉरिजॉन्टल डायमेंशन है, जो डायमेंशन एक्स वाई को Parallel है, वो शॉर्ट होगा। तो समझो कि ये विड्थ जो है वो तो वैसे ही रहेगी 20, लेकिन ये जो 40 एम एम लेंथ है वो शॉर्ट हो जाएगी। और शॉर्ट होके कितनी होगी जिसकी वजह से स्क्वायर बनेगा, स्क्वायर बनेगा हमारा 20 बाई 20, क्योंकि ये डायमेंशन तो 20 है, तो दूसरा डायमेंशन भी 20 बनेगा। तो ऐसा एक स्क्वायर प्लान में हमें मिलता है, वैसी क्लू डेटा में हमें दी गई है। ये प्लेन इंक्लिनेशन एचपी के साथ ऐसे बनाता है जिसकी वजह से जो टॉप व्यू मिलता है वो स्क्वायर है। तो यहाँ हमें 20 बाय 20 का स्क्वायर मिला। तो बजाय ये लाइन ड्रॉ किए हमें पहले ये व्यू कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। तो मैंने ये व्यू, अ, फिर से प्रॉपर, अ, प्रिपेयर कर दिया, ए बी सी और डी। याद रहे ए बी का डायमेंशन वही रहा, लेकिन बी सी एंड ए डी जो था वो शॉर्ट हो गया, तो 20 बाई 20 का स्क्वायर मिला। अभी इस पर से हम थर्ड व्यू फाइंड करेंगे फोर्थ पर से। तो क्या करेंगे, यहाँ से हम वर्टिकल प्रोजेक्टर्स ड्रॉ करते हैं। देखिए मेथड, और ये जो पॉइंट है वो तो हमारा एक्स वाई पर रहने वाला है, क्योंकि साइड जो शॉर्टर साइड है, शॉर्टर एज, वो तो एच पी पर है, तो ए डैश और बी डैश दोनों पॉइंट तो एक्स वाई पर रहेंगे, लेकिन C dash and D dash ये वर्टिकल प्रोजेक्टर पर मिलने वाले, लेकिन कहाँ मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे उसका आंसर है ये लेंथ, क्योंकि लाइन की लेंथ तो चेंज नहीं होने वाली है। तो आपको करना क्या है, इतनी लेंथ रेडियस सेट कर दो कंपास से, आपका कंपास का centre A dash B dash पर रहेगा ये पॉइंट पर, और इतनी लेंथ लेके यहाँ कट कर दीजिए, तो वो पॉइंट आपका सी डैश और डी डैश हो जाएगा। और फिर ये दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दीजिए, तो ये हमें इंक्लिनेशन भी देगा, लाइन की लेंथ में कोई चेंज नहीं है। ये एंगल जो मिलेगा वो आपका थीटा होगा, मींस एचपी के साथ इंक्लिनेशन होगा। कहने का मतलब एचपी के साथ ऐसे इंक्लिनेशन मिलता है जिसकी वजह से हमें जो यहाँ टॉप व्यू मिला वो स्क्वायर मिला। अभी आगे का stage, third stage. Third stage में हमें कहा गया है वीपी के साथ इंक्लिनेशन। वीपी के साथ इंक्लिनेशन 40 डिग्री है, लेकिन कौन ये 40 डिग्री इंक्लिनेशन बनाता है? द एज, जो शॉर्टर एज है, shorter edge on HP and incline at an angle of 40 degree to VP. तो जो शॉर्टर एज आपकी एचपी में रखी गई है वो शॉर्टर एज वीपी के साथ 40 डिग्री एंगल बनाता है। तो शॉर्टर एज मींस एबी। और अगर मैं rotation of ground line method का इस्तेमाल करता हूं तो ये शॉर्टर एज रहा मेरा एबी, और उसके साथ मुझे एंगल लेना है 40 डिग्री, तो एक मैं लाइन ड्रॉ करने वाला हूं जो 40 डिग्री इंक्लाइन होगा। देखिए ये लाइन जो नई जनरेट हुई, मैंने बनाई ये लाइन, वो मेरे लिए एक्स वन वाई वन हो गई नई line, rotation of ground line, और ये दोनों के बीच का एंगल 40 डिग्री है। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। शॉर्टर एज और नई रेफरेंस लाइन दोनों के बीच का एंगल 40 डिग्री। और रोटेशन ऑफ ग्राउंड लाइन में हम क्या करते हैं, चारों कॉर्नर, ये जो चार पॉइंट्स है उसमें से हम perpendicular लाइन ड्रॉ करेंगे। perpendicular किसको? एक्स वन वाई वन को। तो डी में से मैंने perpendicular लाइन ड्रॉ की, वैसे ही इसमें से भी होगी, फिर ए में से भी perpendicular लाइन बनेगी और डी में से भी perpendicular लाइन बनेगी। तो चार प्रोजेक्टर्स हमने ड्रॉ कर दिए। अभी ये चार प्रोजेक्टर पर हमारे चार पॉइंट्स मिलने वाले हैं, A dash, B dash, C dash and D dash. कैसे? तो मैं पहले ए की बात करता हूं। तो हमें आगे वाला ए डैश देखना है। ए डैश कहां पर है? एक्स वाई पर। तो ये ए वाला प्रोजेक्टर और x one y one line, तो हमारा नया पॉइंट एक्स वाई पर मीन्स एक्स वन वाई वन पर आएगा, तो ये हमारा ए डैश। वैसे बी डैश भी एक्स वाई पर है, तो बी वाला पॉइंट ये है, तो ये भी एक्स वन वाई वन पर आएगा, क्योंकि एक्स वन एक्स वाई की जगह अभी एक्स वन वाई वन है, तो वो बी डैश। सी डैश का डिस्टेंस एक्स वाई से जितना भी है उतना डिस्टेंस सी प्रोजेक्टर पर एक्स वन वाई वन से लेना है। तो एक्स वन वाई वन से जब मैं इतना डिस्टेंस लेके कट करता हूं तो यहीं कहीं पॉइंट मिलेगा, वो हमारे लिए सी डैश होगा। और वैसे ही डी डैश का पॉइंट भी उतने ही डिस्टेंस पर है, तो डी वाला प्रोजेक्टर एक्स वन वाई वन की लाइन से डिस्टेंस, तो ये पॉइंट हमें डी डैश मिलेगा। ये चारों पॉइंट्स को आप ज्वाइन कर दीजिए। देखो मैंने ए डैश बी डैश को ज्वाइन किया, फिर C, B dash C dash को मैं ज्वाइन करता हूं, फिर सी डैश डी डैश को, और ए डैश डी डैश को। तो ये जो व्यू मिला वो फाइनल फ्रंट व्यू है। ये हमारा फाइनल टॉप व्यू और ये फाइनल फ्रंट व्यू। मैंने यहाँ ऑक्सिलरी प्लेन मेथड यूज की है, उसको या rotation of ground line method भी हम कह सकते हैं। एक व्यू ड्रॉ करने का जो टाइम था वो हमने बचा लिया। Instead of six views we have constructed five views. तो पांच व्यू में हमारा problem कंप्लीट हो जाता है, बहुत बड़ा टाइम का सेविंग होगा और ये हमारा फाइनल solution हमें मिलेगा। स्टूडेंट्स, आई होप आपको सभी स्टेप्स समझ में आए होंगे। कोई क्वेरी या डाउट है तो मुझे बताइए। नेक्स्ट वीडियो में कोई एक और problem लेके हम फिर मिलेंगे। Thank you for watching, thank you very much.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you very much.